शारुख खान के साथ एक बार फिर से काम करेंगे एटली शारुख खान के सिर्फ देश में नहीं बलकि विदेश में भी लाखो फैंस है शारुख की फिल्मों का फैंस को बेस सबरी से इंतजार रहता है अपनी पिछले साल आई फिल्म जवान से शारुक ने हिंदी सिनमा के कई रिकॉर्ड तोर डाले थे जवान को एटली ने डारिक किया था और अब एक बार वो फिर से कुछ बड़ा प्लैन कर रहे हैं सुपरस्टर और शारुकान अपनी परसनल लाइफ के साथ साथ अपनी फिल्मों के लिए भी काफी जाने जाते हैं पिछले साल शारुक ने तीन ब्लॉक पिस्टर फिल्म्स दर्शिकों के सामने रखी थी चार साल बाद शारुक कान ने फिल्म पठान के जरिये थेटर में वापसी की थी जिसके बाद जवान के साथ उन्होंने हिंदी सिनमा के बड़े बड़े रिकॉर्ड्स तो डाले बारत में जवान हिंदी सिनमा की सबसे ज़ादा कारोबार करने वाली फिल्म बन गई शारुक की जवान ने 1000 करोड से ज़ादा का कारोबार किया था इस फल्म को साउथ के मशूर डिरेक्टर एकली ने डिरेक्ट किया था और एकली हमेशा से ही शारुक खान के साथ काम करना चाहते थे जवान के जरिये उनका ये सपना पूरा हुआ लेकिन लगता है कि एटली का शारुक के साथ काम करके मन नहीं भरा है हाली में कॉनक्लेव में एटली ने एक बड़ा हिंट दिया जिसने सभी को खुश कर दिया आने वाले वक्त में शारुखान के साथ फिर से काम करने के बारे में पूछे जाने पर डिरेक्टर ने कहा मैं निशित रूप से आपको सर्प्राइस करूँगा मैं वादा पूरा करूँगा, मैं आपको जवान से भी बड़ी फिल्म दूँगा और मैंने शित रूप से उनके पास जाऊंगा एटली का कहना है कि शारुखान के पास अपनी फिल्म की स्क्रिप्ट लेकर वो जाएंगे अगर उन्हें कहानी पसंद आती है तो वो उसे साथ में जरूर करेंगे डिरेक्टर ने आके कहा कि मुझे पता है कि वो मुझे से बहुत प्यार करते हैं वो काफी अलग है, वो हमेशा एक एनलशी में रहते हैं वो बहतरीन इंसान है जिन्हें मैंने आप भी तक की अपनी लाइफ में देखा है आपको बता दे डिरेक्टर एटली शारूखान के काफी बड़े फैन है उनकी लगभग सारी फिल्में उन्होंने देखी है एटली की माने तो शारूखान हिंदी सिनमा का एक बड़ा जहरा है